Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्रांति, संग्राम या फिर आंदोलन, इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके RRB NTPC में पूछे जा रहे हैं लगातार और पहले भी पूछे जा चुके हैं, इन सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पर इस वीडियो के अंदर शामिल करेंगे। ये आने वाली Group D की परीक्षा के लिए या बाकी लोगों का जिनका एग्जाम अभी एनटीपीसी में बाकी है, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हिस्ट्री के ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को आप आखिरी तक देखिएगा, यानी वीडियो को आप लास्ट तक देखेंगे। चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसे बेल आइकन को एक्टिवेट कर लें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा क्योंकि इस वीडियो का टारगेट है दस हज़ार लाइक और ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना भी चाहिए, तो इसको शेयर भी कीजिएगा ताकि मैक्सिमम लाइक जो है वो अचीव कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर आपके लिए है, सती प्रथा का बहिष्कार कब किया गया था? ठीक है, पच्चीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में, तो ध्यान से देखिएगा, आखिरी तक देखिएगा बिल्कुल। सती प्रथा का जो बहिष्कार है वो किस वर्ष किया गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ उनतीस में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल का नाम क्या था? तो नाम हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कैनिंग। ठीक है, ये यहाँ पर ब्रिटिश भारत आप इसको समझेंगे क्योंकि इस वक्त ब्रिटिश भारत अक्सर सवाल में यहाँ पे ये भी लिखा होता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश भारत का गवर्नर जनरल जो है वो कौन था? तो आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह वास्तव में डैश था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह वास्तव में क्या था? और नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं आपके सामने, तो इन चार ऑप्शंस में से कौन सा आंसर सही होगा कमेंट करके जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्वतंत्रता का पहला युद्ध था। इसी को उलट करके भी आपसे पूछा जा सकता है कि स्वतंत्रता का या स्वतंत्रता संग्राम का पहला युद्ध किसे माना जाता है, तो आंसर होगा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। और ये क्वेश्चन RRB NTPC 2020 में पूछा गया है, जो रिवर्स क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, 2020 के एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। पहले भी ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह वास्तव में क्या था ये इस तरह से पूछा गया था। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण कारण जो है वो क्या है? अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन सा है ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस हैं, बहादुर शाह का सहयोग, नाना साहब का नेतृत्व, हिंदू मुस्लिम एकता, झांसी की रानी का नेतृत्व। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की जो शक्ति यानी जो इसका पावर था, जो इसकी यूनिटी थी हिंदू मुस्लिम की, तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध इनमें से किसने किया था? राजपूतों ने या मुगलों ने या फिर मराठों ने या फिर सिखों ने? तो अंग्रेजों का जो सर्वाधिक विरोध किया गया था वो किया गया था मराठाओं के द्वारा, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, बिहार से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कौन थे? इसी तरह से आपसे सवाल पूछा जा सकता है, कानपुर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कौन थे? तो आप इसका आंसर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ये आपके लिए आज क्वेश्चन ऑफ द डे है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको करना है। बिहार से अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के नेता कौन थे? इनका नाम था कुंवर सिंह, ठीक है। ऑप्शन सी आपको याद रखना है, कुंवर सिंह। इनको वीर कुंवर सिंह के नाम से भी जाना जाता है, तो आप इस तरह से याद रखेंगे वीर कुंवर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, युवा बंगाल आन्दोलन का मुखिया कौन था? युवा बंगाल आन्दोलन के मुखिया के मुखिया जो थे वो कौन थे? तो युवा बंगाल आन्दोलन के मुखिया का नाम था Henry Vivian Derozio. Option C इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरांव विद्रोह के नेता कौन थे? ओरांव विद्रोह जो था इसके नेता का नाम पूछा गया है। यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं और जो करेक्ट आंसर होगा वो है जतरा भगत। जतरा भगत ओरांव विद्रोह के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गांधी जी किस कृषक आन्दोलन से संबंधित थे? गांधी जी किस कृषक आन्दोलन से संबंधित थे? और ऑप्शंस यहाँ पर है चंपारण, खेड़ा, उपर्युक्त दोनों या फिर बारदोली। तो राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त दोनों, यानी चंपारण सत्याग्रह से भी और खेड़ा सत्याग्रह से भी गांधी जी इस दो कृषक आन्दोलन से संबंधित थे, ठीक है। तो उपर्युक्त दोनों यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ पर किया था? महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ पर किया था? यहाँ पर आप देखिए इस तरह से ये बी ऑप्शन है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। यहाँ पर टाइपिंग एरर हो गया, ए बी सी डी आप इस तरह से मानिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर क्या होगा, ये दक्षिण जो है देखिए ये बारदोली, ये दक्षिण नीचे आएगा, यहाँ दक्षिण अफ्रीका, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका इस तरह से होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका। अगला प्रश्न यहाँ पर है, महात्मा गांधी ने निम्न में से किसमें भूख हड़ताल की थी? निम्न में से किसमें भूख हड़ताल की थी महात्मा गांधी जी ने? और इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अहमदाबाद आन्दोलन में महात्मा गांधी गांधी जी ने जो है वो भूख हड़ताल की थी। अगला प्रश्न यहाँ पर है, महात्मा गांधी किस आन्दोलन में मार्च 2019 में धरने पर बैठे थे? महात्मा गांधी किस आंदोलन में मार्च 1919 में, ठीक है, सॉरी 1919 में जो है वो धरने पर बैठे थे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, रॉलेट एक्ट के विरोध में महात्मा गांधी मार्च 1919 में जो है वो बैठे थे। ठीक है, विरोध में बैठे थे, किस चीज पर? धरने पर बैठे थे। इसके बाद है बारदोली सत्याग्रह का संबंध निम्न में से किससे है? बारदोली सत्याग्रह का संबंध इनमें से किससे है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सरदार पटेल से संबंधित है बारदोली सत्याग्रह। इसके बाद क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, काकोरी कांड में किस स्वतंत्रता सेनानी को गोरखपुर जेल में फांसी दी गई थी? काकोरी कांड में किस स्वतंत्रता सेनानी को गोरखपुर जेल, गोरखपुर कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जेल में किन को फांसी दी गई थी, जो कि एक स्वतंत्रता सेनानी थे, और उस कांड का नाम था काकोरी कांड, जिसके अंतर्गत उनको ये फांसी की सजा दी गई थी। तो यहाँ पर जो है इसमें क्या होगा इसका राइट आंसर? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राम प्रसाद बिस्मिल को काकोरी कांड के लिए स्वतंत्रता सेनानी राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में फांसी की सजा दी गई थी। इसके अलावा गांधी जी ने किस आंदोलन में को चौरी चौरा के बाद वापस ले लिया था? गांधी जी ने किस आंदोलन को चौरी चौरा हत्याकांड के बाद जो है वो वापस ले लिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस लिया था और किसकी वजह से? चौरी चौरा के वजह से। इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पर है, जालियांवाला बाग नरसंहार के लिए उत्तरदायी माइकल ओ डायर को किसने मारा था? जालियांवाला बाग नरसंहार के लिए जो जिम्मेदार था माइकल ओ डायर, इसको किसने मारा था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उधम सिंह। उधम सिंह ने इसको मारा था। इसके बाद है क्वेश्चन, मौलिक रूप से खिलाफत आंदोलन क्या था? मौलिक रूप से खिलाफत आंदोलन क्या था? तो खिलाफत आंदोलन जो है वो एक प्रकार का क्या था? धार्मिक आंदोलन था। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन डी यानी धार्मिक आंदोलन था, नैतिक नहीं था, राजनीतिक नहीं था, आर्थिक नहीं था, एक धार्मिक आंदोलन था खिलाफत आंदोलन। इसके बाद देखिए, भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? भूदान आंदोलन को किसने शुरू किया? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विनोबा भावे। विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन शुरू किया था। ठीक है, इसके बाद देखिए क्वेश्चन है, इनमें से कौन अलीपुर बम केस में शामिल थे? अलीपुर बम केस में निम्न में से कौन शामिल थे? और इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरविंद घोष। ठीक है, अरविंद घोष इस अलीपुर बम केस में शामिल थे। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है, भारत छोड़ो आंदोलन में कौन शामिल नहीं थे?
ध्यान से देखना है क्वेश्चन को, भारत छोड़ो आन्दोलन में कौन नहीं शामिल थे? और यहाँ पर चार नाम आपके सामने हैं, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सरदार पटेल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भीमराव अंबेडकर जो है वो इस आंदोलन में नहीं थे। ठीक है, इसके बाद देखिए क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो किस वर्ष हुआ था? जो भारत छोड़ो आंदोलन हमने पिछले प्रश्न में देखा कि भीमराव अंबेडकर इसमें शामिल नहीं थे, महात्मा गांधी शामिल थे, जवाहरलाल नेहरू शामिल थे, सरदार पटेल शामिल थे। तो ये आंदोलन हुआ कब था, इसकी ईस्वी पूछी गई है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए 1942 में हुआ था। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942 में। इसके बाद है, पंजाब में हुए कूका विद्रोह से कौन जुड़े हुए हैं? कूका विद्रोह से किसका संबंध है ये पूछा गया है। और यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B Baba Ram Singh. Option B Baba Ram Singh Kuka विद्रोह से जुड़े हुए थे। इसके बाद क्वेश्चन है, केरल का मोपला विद्रोह जो है वो कब हुआ था? केरल का मोपला विद्रोह, ये क्वेश्चन RRB NTPC 2020 में पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि मोपला विद्रोह जो है वो कहाँ हुआ था? तो आंसर होगा केरल, जो कि हम यहाँ पर आपको बता ही रहे हैं कि केरल का मोपला विद्रोह कब हुआ था। अब ईस्वी भी पूछी जा सकती है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 1921 ईस्वी, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। ठीक है, केरल का मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था। अगला प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे? खिलाफत आंदोलन के अग्रणी नेता जो है वो कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा अली बंधु। ठीक है, ऑप्शन बी जो है अली बंधु राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, किस महिला को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है? बहुत ही अच्छा सवाल है, किस महिला को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है? राइट आंसर होगा option number A Bhikaji Cama को कहा जाता है। ठीक है, मैडम भिकाजी कामा को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है। इस क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन और मैं बताता हूँ, आपको बताना होगा कि भारत के बाहर, एक बार अभी क्वेश्चन पूछा गया है, भारत के बाहर सबसे पहले किस वर्ष और किसने जो है वो तिरंगा झंडा फहराया था भारत से बाहर? तो आंसर क्या होगा? भिकाजी कामा ने फहराया था 1907 में। ठीक है, यहाँ पर इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। तो ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।